नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आज देखते हैं लंच बॉक्स में क्या है। सबसे पहले मैंने ये क्यूट सा लंच बॉक्स ले लिया है। देखिए इसमें तीन कंपार्टमेंट आते तो काफ़ी अच्छा है। इसमें मैंने बनाया ये बढ़िया सा लच्छा पराठा, ये इतना टेस्टी लगता है ना। और इसके साथ ना मैंने दूसरे कंपार्टमेंट में रख दिया ये हरी मिर्ची का पुलाव, जो इतना खिला खिला और टेस्टी बनता है ना। ये ज़्यादा स्पाइसी भी नहीं होता और अच्छा भी लगता है। और थर्ड में मैंने रख दिया ये मुरक्कू, ये इतनी क्रिस्पी होती है ना, एक मटरी की तरह होती है। इसमें ना ही मैदे का इस्तेमाल किया ना ही पोहा का, बस लंच बॉक्स को पैक कर लिया। देखिए कितना क्यूट लग रहा है लंच बॉक्स। और इसी के साथ ना मैंने पानी की बॉटल भी रख दी है। तो ये लंच बॉक्स तैयार है। सोचा आपके साथ भी शेयर कर लूँ कि मैं कैसे लंच बॉक्स रोज़ बनाती हूँ। आप अपने बच्चों को दे सकते हैं ये लंच बॉक्स, अपने हस्बैंड्स को, या फिर अगर आप वर्किंग वुमन हैं तो आप भी इसे बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम मुरक्कू बनाएंगे, ये साउथ की स्पेशल है। उसके लिए आपको 200 ग्राम पोहा लेने हैं, फिर चाहे आप पतले ले मोटे ले, मैंने पतले वाला इस्तेमाल किया। मिक्सर जार में डालकर आधा कप भुने हुए चने डाल दे, इसे ढककर पीस लें। देखिए इस तरह से पीसना है ना, एकदम ये अच्छे से पीस पिसा हुआ होना चाहिए, एकदम पाउडर फॉर्म हो जाना चाहिए, कोई भी पोहा या चना दिखना नहीं चाहिए। बस इस तरह से अच्छे से पीसने के बाद इसके अंदर हम डालेंगे चावल का आटा। जैसे कि मैंने आपको कहा बिना मैदे और बिना आटे के है। तीन कप चावल का आटा, एक बड़ा चम्मच सफ़ेद तिल, आधी चम्मच काली मिर्ची पाउडर, एक चौथाई चम्मच इसके अंदर आपको डाल देना है हींग, स्वाद के अनुसार नमक, दो बड़े चम्मच सॉल्टेड बटर या अनसॉल्टेड बटर आप कोई भी डाल सकते हैं। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए इस तरह से मिक्स करने के बाद थोड़ा-थोड़ा कर कर पानी डालेंगे और आटा गूंदेंगे। और इसके अंदर जो मैंने काली मिर्ची पाउडर और नमक डाला ना, अपने स्वाद के अनुसार आप कर सकते हैं, उसे डाल सकते हैं। बस इसके लिए आपको जो मुरक्कू के लिए आटा होता है ना, वो ना ही ज़्यादा सख्त होता है ना ही ज़्यादा नरम होता है। मीडियम सॉफ्ट आपको आटा गूंदना है। और इसके अंदर तकरीबन चार कप जितना पानी जाएगा। आपको अभी ज़्यादा लग रहा होगा, पर इसलिए ज़्यादा जाता है क्योंकि इसके अंदर पोहा है और वो ज़्यादा पानी सोख करते हैं। इस तरह से आटा गूंदने के बाद एक मोटा सा बड़ा रोल ले लेंगे। उस, उसके बाद ना ये देखिए मशीन आती है जिससे हम सेव या चकली बनाते हैं। इस तरह से ये जो छोटे-छोटे होल वाला होता है ना, वो हम सांचा इसके अंदर डाल देंगे। और मशीन पर है ना हर तरफ थोड़ा सा तेल लगा लीजिएगा। ज़रूरत के अनुसार जितना आपकी मशीन में आटा बनता है उस तरह से आटा इसके अंदर डालकर मशीन को गोल गोल घुमाते हुए देखिए इस तरह से शेप आ जाता है। और ये मुरक्कू का शेप है। बस इसी तरह से हम सारे मुरक्कू बना लेंगे। इसे फ्राई करने के लिए जो तेल है ना वो मीडियम हॉट होना चाहिए। मध्यम गरम तेल के अंदर बस आपको ये मुरक्कू इस तरह से डाल देने और इसे एक मिनट तक बिल्कुल भी नहीं छूना है। एक मिनट के बाद इसे अच्छे से फ्राई कर लीजिए, एकदम ये क्रिस्पी हो जाए, सुनहरा कलर आ जाए तब तक। और ये इतनी टेस्टी लगती है ना, आप इसे कोई भी ट्रैवलिंग में लेके जा सकते हैं, पंद्रह से बीस दिन से ज़्यादा इसे रख सकते हैं।
और ये बहुत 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 ही क्रिस्पी लगती है, चाहे इसे चाय के साथ ले, कॉफ़ी के साथ या शाम की छोटी भूख में। देखिए कितनी कुरकुरी बनती है। तो ये तैयार है, चलिए बना लेते हैं। अब ये हरी मिर्ची का पुलाव जो बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही खिला खिला है। तो इसके लिए देख सकते हैं मैंने दो कप बासमती चावल को दस मिनट के लिए भिगो के रख दिया था। यहाँ पर सात से आठ हरी मिर्ची को मैंने अच्छे से वॉश करके मिक्सर जार में डाल दिया। इसे हम दरदरा पीस लेंगे। गैस को ऑन कर लिया, कढ़ाई रख दी है। एक बड़ा चम्मच तेल जैसे गर्म हो जाए ना, दो से तीन लौंग, एक छोटा दालचीनी का टुकड़ा, दो से तीन साबुत काली मिर्ची, एक चौथाई चम्मच जीरा। हल्का सा भूनने के बाद यहाँ पर ना चार हरी मिर्ची और एक प्याज को मैंने लंबा काट लिया है। बस इस तरह से डाल देंगे और इसे हम भून लेंगे। ज़्यादा नहीं भूनना है, बस प्याज का कच्चापन दूर हो जाए तब तक ही भूने एक से दो मिनट तक। उसके बाद ये चावल डाल देने और इसे भी अच्छे से मिक्स करना है। आप छोटे चावल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मैंने बासमती किए हैं। बस अच्छे से मिक्स करने के बाद इसके अंदर हम डालेंगे तीन कप पानी। दो कप चावल में तीन कप पानी जब आप कढ़ाई में बना रहे हैं पुलाव तो। अच्छे से मिलाने के बाद स्वाद के अनुसार नमक, थोड़े से धनिया के पत्ते और जो हमने हरी मिर्ची को पीस के रखा था ना सबसे पहले बस वो डाल दीजिए और इसे आपको खुला ही पकाना है जब तक इसका पानी सूख जाए। ढककर नहीं पकाइएगा, इसका पानी सूखने तक तकरीबन इतनी क्वांटिटी का पुलाव में पानी सूखने में पाँच से छः मिनट लगते हैं तो बीच बीच में मिक्स भी करते रहिएगा ताकि चावल नीचे से चिपके ना। और देखिए बस हल्का सा पानी रह जाना इस तरह से चावलों के बीच में देख सकते हैं नाम के बराबर पानी रह जाना तो बिल्कुल गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर लीजिए। बिल्कुल धीमी आंच पर इसे ढककर आपको पाँच मिनट तक पकाना है। यहाँ पर पाँच मिनट हो गए और ये खिला खिला हरी मिर्ची का पुलाव बनकर तैयार है। चलिए बना लेते हैं बढ़िया से ये लच्छा पराठा जो इतने टेस्टी लगते हैं ना। इसके लिए एक बाउल ले ले, तीन कटोरी इसके अंदर गेहूँ का आटा, स्वाद के अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच तेल, आप इसकी जगह पर घी भी डाल सकते हैं। अच्छे से मिला लीजिए, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालिए और आटा गूंद लीजिए। जो लच्छा पराठा है उसके लिए आटा ना ही ज़्यादा सख्त होना चाहिए, ना ही ज़्यादा नरम, मीडियम आटा गूंदना है। उसके बाद थोड़ा सा तेल लगाकर इसे अच्छे से मसल लेना है। फिर से ऊपर की तरफ तेल लगाकर इसे ढककर पाँच से दस मिनट तक रख देना है। यहाँ पर तकरीबन दस मिनट हो गए आटे को अच्छे से हम देखिए इस तरह से मसल लेंगे आटे को। मसलने के बाद बड़ी सी लोई लेनी है, चकले पर रखकर दोनों तरफ सूखा गेहूँ का आटा छिड़क कर इसे बेल लेना है। ना ही ज़्यादा मोटा ना ही ज़्यादा पतला, मीडियम बेल लें। हाथों की मदद से इस पर तेल लगा लीजिए ताकि हर किनारे पर अच्छे से लगे। फिर थोड़ा सा नमक और थोड़े से धनिया के पत्ते। अब अपनी उंगली की मदद से बीच से होल कर लीजिए और होल को ही आपको देखिए इस तरह से गोल गोल घुमाते हुए पूरा रोटी को रोल कर लेना है। रोल करने के बाद बीच से तोड़ लेना है, तोड़ने के बाद इसे फिर से रोल करना है। इसके किनारे को अच्छे से प्रेस करते हुए दोनों तरफ फिर से सूखा गेहूं का आटा छिड़कना है और इसे बेलना है। मोटा ही रखना है, एकदम पतला नहीं बेलिएगा। गरम तवे पे डालकर इसे दोनों तरफ सेक लीजिए। जैसे ही सेकना शुरू हो जाए ना हल्का हल्का, तो इस पर तेल भी लगा सकते हैं, घी भी या फिर मक्खन भी। मैंने यहाँ पर तेल ही लगाया है। और ध्यान रखिएगा जब आप फोल्ड कर लेते हैं उसके बाद इस पर ना हल्के हल्के हाथ से आपको बेलन लगाना है, नहीं तो लच्छे इसके अच्छे नहीं लगेंगे, ज़्यादा पतला बेलेंगे तो। और इसे अच्छे से सेकना है क्योंकि ये थोड़ा सा मोटा होता है ताकि कहीं से कच्चा ना रहे। लीजिए तैयार है इसी तरह से सारे लच्छा पराठा। चलिए टिफ़िन को पैक करते हैं, यानी कि लंच बॉक्स को पैक करते हैं। देखिए क्यूट सा तीन कंपार्टमेंट वाला लंच बॉक्स है, आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा, ऑफलाइन भी। मैंने इसे ऑफलाइन मार्केट से बाय किया था।
और ये दो जनों का आराम से खाना पैक कर लेता है। तो देख सकते हैं ये लच्छा पराठा रख दिया, इसी के साथ ये पुलाव और ये मुरक्कू। बहुत ही बढ़िया सा लंच बॉक्स है, तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं। देख सकते हैं कितना बढ़िया लंच बॉक्स है। इसके साथ ना मैंने पानी की बॉटल भी रख दी है। तो आप इस लंच बॉक्स को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स बताइएगा आपको recipe कैसी लगी है। अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.